नमस्कार, Niti's cooking में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, कभी घर में सब्जी आपकी पसंद की ना बनी हो या फिर घर में कोई सब्जी हो ही नहीं बनाने के लिए, तो बनाएं आप ये thecha Chutney. कोल्हापुर मिर्ची का ठेचा बहुत ही फेमस है और ये बहुत ही टेस्टी और चटपटा लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और नया फ्लेवर टेस्ट कर लेते हैं। तो मिर्ची का ठेचा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं 250 ग्राम हरी मिर्चें, और बहुत पतली वाली लेंगे तो बहुत तीखी बनेगी और इस तरह की लेंगे आप तो ठीक-ठीक बनेगी। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरह की खाना चाहते हैं। तो सबसे पहले इन हरी मिर्चियों को हम अच्छे से धो लेंगे और धोने के बाद अब हम इनको काटेंगे इस तरह से। देखिए, ये चटनी महाराष्ट्र की बहुत ही फेमस चटनी है और बहुत ही कम टाइम लगता है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट भी लगते हैं और साथ ही सबसे अच्छी बात कि ये बहुत ही टेस्टी भी लगती है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं कुछ इस तरह के टुकड़े इसके काट रही हूँ। आप चाहें तो इससे थोड़े और बड़े भी काट सकते हैं या इससे थोड़े बारीक भी काट सकते हैं। तो इसी तरह से हम सारी हरी मिर्चियों को काट लेंगे। इसका जो डंठल रह गया है उसको हटा देंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने सारी हरी मिर्ची काट ली है। तो चलिए अब चटनी बनाने के लिए गैस की तरफ चलते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले कढ़ाई या फ्राइंग पैन किसी में भी one serving spoon mustard oil डालेंगे। आप चाहें तो कोई दूसरा ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, पर इस चटनी का मज़ा इसी में ही आता है। अब तेल को मैंने बहुत अच्छे से गर्म कर लिया है और पूरा गर्म करने के बाद एकदम स्लो फ्लेम कर लेंगे। अब साथ ही डाल दिए मैंने वन फोर्थ टेबल स्पून हींग, और जैसे ही हींग पक जाएगी उसके बाद हम डाल देंगे हाफ टेबल स्पून जीरा। जीरे को हम थोड़ा सा तड़कने देंगे। ये देखिए जीरा अच्छे से सिक गया है। तो बस अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप लहसुन। ये बहुत ही मज़ेदार फ्लेवर देने वाला है इस चटनी को। इस चटनी की खासियत ही है ये लहसुन, क्योंकि इसके बिना इस चटनी में बिल्कुल मज़ा नहीं आएगा। इस लहसुन को हम हल्का सा पकाएंगे कि इसके ऊपर थोड़े थोड़े से ब्राउन स्पॉट्स नज़र आने लग जाएं, थोड़ा सा ये मतलब रोस्टेड जैसा दिखने लग जाए। तो अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर one and half table spoon salt. ये सॉल्ट हम इस समय इसलिए डाल रहे हैं इसमें ताकि ये जो लहसुन है थोड़े से अच्छे से पक जाएंगे। और नमक आप जो है थोड़ा सा ज़्यादा डालिएगा, क्योंकि मिर्ची के तीखेपन के आगे ये जो सॉल्ट है ना इसका स्वाद थोड़ा सा फीका पड़ जाता है। तो जब भी आप हरी मिर्ची की सब्ज़ी या चटनी बनाएं तो नमक थोड़ा तेज़ रखिए, वरना इस चटनी का बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा खाने में। तो जैसे हम आमतौर पे हर सब्जी में डालते हैं ना, बस उससे थोड़ा सा ज़्यादा। ये देखिए हमारा जो लहसुन है अच्छे से सिक गया है। तो अब हम इसमें डाल लेते हैं हरी मिर्चें जो हमने काट के रखी थी। इसको भी हमें बिल्कुल उसी तरह से पकाना है जैसे कि हमने लहसुन को पकाया था। थोड़े से ब्राउन ब्राउन स्पॉट दिख जाए, थोड़ी सी ये सॉफ्ट हो जाए। तो फ्रेंड्स ये जो इस समय मैं इसको पका रही हूँ ना, बहुत ही अच्छी इसमें हरी मिर्च की खुशबू आ रही है, मुंह में पानी आ रहा है इसको पकाते हुए देख करके। खाने में तो वाकई बहुत ही मज़ा आएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए हरी मिर्ची थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई। अब हम इसमें डाल रहे हैं हाफ कप रोस्टेड पीनट्स।
जैसे आप बाज़ार के अंदर जो कच्ची मूंगफली मिलती है मार्केट में, आप उसको ले आएँ और कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा रोस्ट कर लें इसको और फिर हल्के हल्के से छिलके जो है ना वो उतार लीजिए। बस उसके बाद जो है इसमें इसको ऐड करना है। देखिए अब ये थोड़ा सा मैंने इसको और चला रही हूँ, ज़्यादा पकाना नहीं है वरना हरी मिर्ची बहुत ज़्यादा गल जाएंगी, क्योंकि जो हमने इसमें पीनट्स डाले हैं, मूंगफली डाली है, वो तो ऑलरेडी रोस्टेड है, तो उसको हमें पकाना है नहीं। तो बस इतना सा ही हम पकाएंगे इसको जितना हमने लहसुन और उसको हरी मिर्च को पकाया था बस। तो फ्रेंड्स अब मैं कर रही हूँ गैस बंद और थोड़ी सी देर के लिए अब हम इसको छोड़ देंगे ऐसे ही ठंडा होने के लिए। तो लीजिए हमारी हरी मिर्ची ठंडी हो गई है। अब मैंने लिया है ये मोटर पेस्टल, आप चाहें तो इसमें इनको कूट लें दरदरा सा, या चाहें तो आप किसी ग्राइंडर में चला के इसको हल्का सा ग्राइंड कर सकते हैं अपने मन मुताबिक। मैं इसको कूटूंगी क्योंकि कूटने से जो स्वाद आता है ना फ्रेंड्स, हरी मिर्ची जब कूटती है ना तो उसके सारे फ्लेवर्स निकल के आते हैं। आप इस तरह से बनाएंगे ना तो वाकई में आपको बहुत ही अलग ही स्वाद आएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, बस इसको आप इस तरह से कूट लीजिए। अब आप चाहें तो बहुत अच्छे से कूट लीजिए इसको फाइन, या चाहें तो थोड़ा दरदरा। मैं थोड़ा सा दरदरा कूटूंगी क्योंकि जब ये मुंह में आएगी ना, थोड़ी थोड़ी हरी मिर्ची, थोड़ी थोड़ी मूंगफली, तो उसका स्वाद बहुत ही अच्छा लगेगा। मैं आपको दिखा भी देती हूँ कि मैं इसको किस तरह से कूट रही हूँ दरदरा सा। तो आप चाहें तो बिल्कुल इसी तरह से कूट सकते हैं और जब ये कुट जाए तो आप इसको अलग से निकाल लीजिए। और उसी तरह से जो हमने सारी हरी मिर्ची पकाई हैं उनको सभी को इस तरह से कूटते जाइए। वैसे इसको पारंपरिक तरीका बनाने का होता है, सिलबट्टे पे इसको पीसा जाता है तो वो और भी मज़ा आता है, पर लेकिन अब सिलबट्टे तो किसी के घर में होते नहीं है, अगर हैं तो आप उस पर करिए इसको। तो लीजिए फ्रेंड्स, महाराष्ट्र के कोल्हापुर की ठेचा चटनी बनकर तैयार हो चुकी है और ये इस तरह से दरदरी मैंने कूटी है, खाने में बहुत ही टेस्ट आएगा। और इसको आप फ्रिज में रख सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में पंद्रह दिन के लिए, बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। जब मन करे जब निकालिए और खाइए। और मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Instagram पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। फिर मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।